कलर्ज चैनल पर टेलिकास्ट होने वाले सीरियल उडारिया में इन निनों हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिल रहा है हो जुगी है जैस की एंट्री जिसने तेजों की मुश्किले काफी हद तक बढ़ा दी है एक तरहा से अगर ये कहा जाए कि तेजों को टॉर्शर किया जा रहा है तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा सीरियल की रीसेंट एपिसोड में आपने देखा ही होगा कि किस तरहा से जैस्मीन एक बर फिर से जैस के साथ मिल कर चाल चलती है तेजों को कॉल आता है मनप्रीत नाम की स्टूडेंट का लेकिन वो मनप्रीत नहीं बलकि जैस होता है जो मनप्रीत की आवाज में तेजों से कहता है कि वो सोसाइड करने जा रहा है और अगर उसकी मदद नहीं की गई तो वो सच में कॉलेज की छट से कूच जाएगा ये सुनकर तेजों घबरा जाती है और सीधे घर से बाहर निकलती है उसे सक्त मना ही थी घर से बाहर निकलने की लेकिन वो ये कडम जल्दबाजी में उठा लेती है वहीं आपने ये भी देखा होगा कि किस तरह से जैसमीन पहुशती है जैस के पास और जीत का जशन बनाती है इतना ही नहीं जैसमीन ने फतर की मा का हार भी चुराया है जैस को देने के लिए ताकि वो उसके प्लान को पूरा कर सके तेजों को घर से बाहर निकाल सके वहीं आपने ये भी देखा होगा कि जैस तेजो को किड्नैप करके ले जाता है डेट पर जहां पर उन दोनों के बीच बहस होती है वो तेजो पर अपना हक जताता है और तेजो को बार बार यही कहता है कि वो उसकी पत्नी है और वो उसी के साथ रहेगी ये सुनकर तेजो घबरा जाती है, परिशान हो जाती है, हाला कि वो उसकी हर बात का मूँ तोर जवाब देने की कोशिश भी करती है वहीं कल के एपिसोड की जहां तक बात की जाए, तो आपको ये देखने को मिलेगा कि तेजो फते सिंग विर्क के घर पर पहुँच जाएगा जिस बात का अंदाजा किसी को भी नहीं था, वो हकीकत में होगी आप जैस को देखेंगे विर्क फैमिली में और हर कोई जैस को देखकर हैरान हो जाएगा और इतना ही नहीं जैस पुलिस के साथ पहुँचेगा अब जैस का अगला कदम यही है कि वो फतेह को किसी बड़ी मुसीबत में फसाने वाला है आगे क्या कुछ होता है सीरियल में यह देखना बेहद ही इंट्रस्टिंग होगा मनोरंजन जगत से जुड़ी ताजातरीन खबरों के लिए हमारी चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें तकि आप तक पहुँचता रहे हमारा हर लिटिस्ट अपडेट